Subscribe करें shahjad deewana चैनल को, साथ ही इस घंटे को दबाएं ताकि आपको मिल पाए हमारी वीडियो बिना किसी रोक टोक के।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार व सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद shahjad और आप देख रहे हैं shahjad deewana व्लॉग्स। आज का जो वीडियो है ना वो Q&A का तो है ही, लेकिन इसमें क्या किया हूं कि मैं एक ही वीडियो से मैं सवाल पिक किया हूं, इसलिए कि एक वीडियो मेरा है जिस पर वन मिलियन व्यू हो गए, तो उसी वीडियो से मैं सारे सवाल पिक किया हूं। ज़्यादा सवाल नहीं है, थोड़ा ही बस है, ठीक है। सबसे पहले मैं आप लोगों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूं दोस्त कि इतना ज़्यादा आप लोगों ने उस वीडियो पर प्यार दिया कि वन मिलियन व्यू हो गए हैं, पैंतालीस छियालीस हज़ार के आसपास लाइक्स है, दो हज़ार डिसलाइक भी है और लगभग दो हज़ार के आसपास कमेंट्स भी है। तो उसके लिए जितना भी दिल से अगर शुक्रिया अदा करूँ ना उतना कम है मेरे दोस्त, ठीक है। वीडियो बनाने का वो रीज़न इसलिए था कि मैं यही सोचकर बनाया था कि शायद उस वीडियो से एक आदमी का, यानी एक आदमी को उस, अ, समझ में आ जाए कि स्टडी होता क्या चीज़ है, इसीलिए मैं वो वीडियो बनाया था, ठीक है। और मैं अभी भी कोई भी वीडियो बनाता हूँ तो बस यही सोचकर बनाता हूँ कि सौ आदमी देखेंगे, उसमें से एक आदमी को कोई प्रॉफिट मिल जाए, कोई फ़ायदा हो जाए मेरे वीडियो से, तो वो मेरे लिए बहुत है, ठीक है। तो वो र-, ये तो रही है वन मिलियन की बात, यानी जितना भी मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करूँ वो कम है। कमेंट्स तो आप लोगों का इतना ज़्यादा है, उस पर इतना अच्छा अच्छा कमेंट्स आप लोग किए हुए कि मुझे पढ़कर खुद मुझे प्राउड होता है कि हाँ भाई shahjad, आज तुमने कुछ अच्छा काम किया है जिसकी वजह से लोगों ने आपको सपोर्ट किया है। कमेंट्स बहुत, यानी आज इतना मैं खुश हूँ कि <laughs> क्या बताऊँ, आज, अ, सही में बहुत ज़्यादा मैं हैप्पी हूँ। लेकिन वहाँ पर थोड़ा सा, यानी अब ये दुनिया में एक जैसे आदमी नहीं होते ना यार, बहुत तरह तरह के लोग होते हैं, ठीक है, सबका सेंस अलग अलग होता है, ठीक है। तो उसमें भी कुछ लोग आ गए थे, उसमें भी कुछ लोग आए गए थे, तो उनका भी थोड़ा मैं सवाल ले लिया हूँ। कुछ लोगों ने कहा कि तू ऊपर वाले का ना शुक्र है, हाँ, जो तुम्हें ऊपर वाले ने दिया है वो तुम्हें चुपचाप खा लेना चाहिए। तो भाई बात तो खाने की थी ही नहीं, बात ये था कि आप स्टडी कौन सा करोगे जिसकी वजह से आपको ये खाना मिलेगा, ठीक है। और रही बात मेरा, तो मुझे एक सूखा रोटी भी मिलता है ना, ठीक है, फिर भी मैं ऊपर वाला का शुक्रिया अदा करके खाता हूँ, ठीक है। इस दुनिया में जो भी होंगे, जिनको जो मिलता है ऊपर वाला का शुक्रिया अदा करके ही खाते हैं। तो ये हो गई। ऊपर से कुछ लोग ये आ गए थे, थोड़ा हिंदू मुस्लिम भी उसमें कमेंट्स आया था कि Gulf में ऐसे ही भेदभाव होता है, वो लोग ऐसे हैं, ये है वो है। अरे यार वो Gulf की बात ही नहीं है, बात क्या चीज़ का था, तो बात सिर्फ पढ़ाई का था, ठीक है। तो इसमें बहुत बहुत ही इसमें भी कमेंट्स था। तो खैर ये हटाइए, बाकी जो मेरे साथ है, जो मुझे सपोर्ट करते हैं, एक बार फिर से दिल से शुक्रिया। और आज का सवाल उसी में से सवाल पिक किया हूँ तो बहुत से लोगों ने पूछा था कि भाई अभी आप हो कहाँ, ठीक है, आप अभी हो कहाँ। तो मैं बता दे रहा हूँ कि भाई मैं आया था फरवरी में और उसके बाद मैं फिर जाता, लेकिन तब से लॉकडाउन लग गया, लॉकडाउन लग गया उसकी वजह से अभी तक मैं यहीं हूँ, ठीक है। अभी तक कोई फ़्लाइट वगैरह चालू नहीं हुआ है। अब फ़्लाइट चालू भी होगा तो मुझे फिर से Visa लेकर जाना पड़ेगा। तो अभी फ़िलहाल मैं इंडिया में हूँ। जो मेरे पुराने व्यूअर हैं उनको मालूम है कि मैं कॉस्मेटिक का शॉप ओपन किया हूँ, उसी पर अभी मैं फोकस करता हूँ, इंडिया में हूँ तो। लेकिन अभी जो ओमान और कतर का Vacancy चालू हुआ है तो हो सकता है कि जनवरी के एंड में या फरवरी के स्टार्ट में मैं मुंबई जाने वाला हूँ। तो अगला सवाल है कि भाई आप कब ट्रेवल एजेंसी के बारे में बताएंगे? तो भाई ट्रेवल एजेंसी का मैं बताना नहीं चाहता, मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, तो इसीलिए मैं नहीं बता रहा कि आप इस ट्रे-, ट्रेवल एजेंसी में जाएं, ठीक है। मैं मुंबई जाऊंगा, जितने भी ट्रेवल एजेंसी में मैं जाऊंगा ना तो वो सबका आपको ब्लॉग्स मिल जाएगा, ठीक है। इसलिए कि जा कर के वीडियो जो बनाऊंगा वो आप लोगों के, के रियलिटी मालूम पड़ेगा। ऐसे बता दूंगा फिर भी आप लोग मेरे पे ट्रस्ट करते हो तो वो तो अच्छी बात है, लेकिन वहाँ पर जा कर के बनाना वीडियो अच्छा रहेगा। बाकी ऐसा कुछ Vacancy आता है तो वो बता दूंगा, लेकिन सारे एजेंसी को एक ही साथ नहीं बता सकता, इसीलिए वो मुंबई में जनवरी के एंड में या फरवरी के स्टार्ट में मैं जाऊंगा तो आप लोगों को टोटल वीडियो मिल जाएगा। चलते हैं अगला सवाल की ओर। और, और अगला सवाल है कि भाई Gulf में कौन-कौन सी कंपनी अच्छी है। मैं बताना चाहूँ कि Gulf में बहुत सारी कंपनियां अच्छी है और बहुत सारी ख़राब है। सबके बारे में कोई अगर बोल दे कि मुझे मालूम है तो वो गलत बोलेगा, मैं हूँ या कोई। बताने के लिए मैं बता सकता हूँ लिस्ट लंबा चौड़ा कि ये अच्छा है ये खरा-, ख़राब है, लेकिन अर्ली वही बताएगा जो उस कंपनी में काम कर रहा है। और ऑन यूट्यूब आकर के किसी कंपनी को मैं बोल दूं कि इस कंपनी में मत जाना ये ख़राब है, तो वो कंपनी वाला मेरा बैंड बजाने लगेंगे, ठीक है। तो मेरे पास फ्रीडम नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि जो भाई मेरा वीडियो देख रहे हैं Gulf में, वो जिस जिस कंपनी में है और जिस जिस कंपनी को वो छोड़ दिए हैं, तो वो लोग चाहें तो अपना फीडबैक शेयर कर सकते हैं कि भाई मैं इस कंपनी में इतना दिन काम किया हूँ, ये बहुत अच्छी कंपनी है, भाई मैं इस कंपनी में काम किया हूँ इतना दिन, ये अच्छी कंपनी है। तो आप लोग अपना फीडबैक अगर देंगे ना तो इससे क्या होगा, हमारे जितने भी मेंबर है इस चैनल के उनको क्लियरली मालूम पड़ेगा कि हाँ ये कंपनी सही है और ये कंपनी ख़राब है। तो क्या होगा कि अगर आप लोग भी जैसे जानना चाहते हो किसी कंपनी का नेम तो अपना कमेंट सेक्शन में कंपनी डाल दो, कोई ना कोई भाई ज़रूर होगा जिसको मालूम होगा, वो बता देगा कि ये कैसा है और कैसा नहीं है। तो और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि भाई ट्रस्ट बताना, यानी जो मालूम है जो सही है वही बताना, नेगेटिव कमेंट्स मत करना, ठीक है। ये एक समझ लीजिए कि रिक्वेस्ट है आप लोगों से। अगला सवाल है कि अगर हम किसी कंपनी में गए और वहां पर जाकर बीमार पड़ गए तो क्या हमें सैलरी मिलेगा? तो भाई इसका भी एक रूल होता है, अगर आप बीमार हो हॉस्पिटल जाओगे तो आपको एक अप्रूवल लेना पड़ता है डॉक्टर से।
जो कि वो देते हैं कि आपको दस दिन का रेस्ट चाहिए या पंद्रह दिन का रेस्ट चाहिए, तभी आपका अटेंडेंस लगेगा। लेकिन अगर आपको आपको को कुछ ऐसा बीमारी नहीं हुआ है जिसमें आपको रेस्ट नहीं चाहिए और डॉक्टर नहीं दिए हैं लिख करके, तो आपका अटेंडेंस नहीं लगेगा, यानी आपको पैसा नहीं मिलेगा। लिख कर देते हैं तो मिल जाएगा। और एक वीडियो मैं बनाने वाला हूं इस पर कि भाई वहां पर अगर जाते हैं तो हम लोगों का जैसे वर्कर के लिए जो यानी काम जो करता है कंपनी में, उनका एक कार्ड बनता है, मेडिकल कार्ड, जिससे क्या होता है उस कार्ड के थ्रू अगर आप किसी भी हॉस्पिटल में जाते हो तो आपका क्या ए, कितना पैसा लगेगा और क्या-क्या फैसिलिटी मिलेगा, तो वो मेडिकल कार्ड पर भी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ कि भाई लो का, लो कैटेगरी में आते हैं उनको कौन सा कार्ड मिलता है और सीनियर में कौन सा मिलता है और जूनियर में कौन सा मिलता है और उसमें क्या-क्या फैसिलिटी होता है, तो वो उस पर भी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ। अगले हफ्ते कोशिश करूँगा कि अच्छा से अच्छा आप लोगों का सवाल पिक करूँ और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि जो भी भाई कमेंट्स करता है और जिनका कमेंट्स अच्छा हो तो उस पर आप लोग लाइक कीजिए। लाइक करने के बाद क्या होता है कि वो जो कमेंट्स है ना वो अप पर शो करता है, यानी सबसे ऊपर रहता है, तो उससे मुझे भी आसानी रहता है कि हाँ ये इस भाई पे इस, इस कमेंट पे इतने लोगों ने लाइक किया है तो इसी का जवाब देना परफेक्ट रहेगा। नहीं तो बहुत ज़्यादा रीड करने के बाद उसमें से कुछ सवाल मैं पिक करता हूँ। तो वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलना।